Please subscribe to my channel to get all recipes on cooking and don't forget to press the bell icon.
Hello and welcome to Sandeepriya's kitchen. आज मैं बनाने वाली हूँ Urad Dal Puri. चलो शुरू करते हैं। Urad Dal को two to three hours soak करना है। सोक करके उसका वाटर ड्रेन करना है। और अब हम Urad Dal को मिक्सी जार में डालेंगे। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसका पेस्ट बनाएंगे। देखिए हमारा पेस्ट रेडी हो चुका है। अब हम इसे साइड में रख देंगे। हम लेंगे व्हीट फ्लावर। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, ऑयल वन टेबलस्पून। अब हम डालेंगे Urad Dal का पेस्ट जो हमने बना के रखा था, Sooji rava वन टेबलस्पून। और अब इसे अच्छे से मिलाएंगे। अब हम इसे हाथ से एक टाइट डो बनाएंगे। देखिए हमारा डो रेडी हो चुका है। अब हम इसे अच्छे से गूंद लेंगे। यहाँ पे मैंने बिल्कुल भी वाटर नहीं यूज़ किया है। अगर आपको चाहिए तो आप वाटर यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसके ऊपर से थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसे एक बार और अच्छे से गूंद लेंगे। ये हमारा आटा डो रेडी हो चुका है। अब हम इसका छोटा छोटा बॉल्स बनाएंगे। अब हम थोड़ा सा फ्लावर को डस्ट करेंगे और इसका रोल्स बनाएंगे। आप चाहिए तो ऑयल यूज़ कर सकते हैं।
देखिए हमारा Puri रेडी है फ्राई करने के लिए। इसे हम साइड में रख देंगे। अब हम एक और Puri रोल करेंगे। Puri फ्राई करने के लिए थोड़ा ऑयल गरम कीजिए। अब हमारा ऑयल गरम हो चुका है। अब हम इसमें Puri फ्राई करेंगे। इसे अब हम थोड़ा थोड़ा प्रेस करेंगे। ये प्रेस करने से पूरियाँ जो है वो फूल जाता है और इसे ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। देखिए हमारा Puri अच्छा फ्राई हो चुका है। अब हम इसे निकालेंगे। देखिए हमारा urad dal क्रिस्पी Puri रेडी हो चुका है। आप इसे किसी भी करी के साथ खा सकते हैं या चटनी के साथ भी खा सकते हैं। एंजॉय।